दोस्तों, बिग बॉस थर्टीन के किंग एंड क्वीन यानी कि सिद्धार्थ और शहनाज यानी कि sidnaaz की जोड़ी आज जिस मुकाम पे है उस मुकाम को हासिल करने के लिए ना जाने कितने लोग कितनी ज़्यादा संघर्ष करते हैं और पहुंच नहीं पाते हैं इस मुकाम पे। लेकिन हमारी प्यारी शहनाज ने बहुत ही कम टाइम में, बहुत ही कम समय में कड़ी मेहनत और संघर्ष के साथ, पॉजिटिव थॉट्स के साथ इस मुकाम को हासिल कर ही लिया है। जी हाँ, तो वहीं कई ऐसे हेटर्स हैं, कई ऐसे दुश्मन कह सकते हैं शहनाज के प्रति, जिनको मिर्ची लग रही है शहनाज के कामयाब होने से, sidnaaz की कामयाब होने से, sidnaaz की जोड़ी से ख़ास तौर पे। जी हाँ, बिल्कुल भी नहीं देखना चाहते हैं और ऐसे पीछे पड़ जाते हैं हाथ धोकर। जब भी sidnaaz कोई प्रोजेक्ट करते हैं बड़े-बड़े या कोई कामयाबी की तरफ सीढ़ियाँ चढ़ते हैं, उसी टाइम हाथ धोकर पीछे पड़ जाते हैं जो हेटर्स हैं और तरह-तरह की अफवाहें उड़ानी शुरू कर देते हैं। वेल, ऐसे में एक बात ऐसी आई है जिसे सुनकर बहुत ही हैरानी हो रही है। जी हाँ, जैसा कि आप सब जानते हैं कि sidnaaz की प्यारी जोड़ी, आप सबकी फेवरेट sidnaaz, जैसे कि dance Deewane season 3 में आने वाले हैं सैटरडे संडे को 8 बजे कलर्स पे और voot पे दोनों जगह आएंगे। वहीं उनकी प्रोमो जो है वो रिलीज़ कर दी गई है, कलर्स वालों ने भी की है, शहनाज ने भी की है, जिस पे लाइक्स और कमेंट्स की ढेरों सारी बारिश कर दी गई है, जिसके लिए हर सेलिब्रिटी आजकल तरसता है कि मेरे वीडियोस पे लाइक्स आए, कमेंट्स आए। बट आज जो मुकाम हासिल किया हुआ है शहनाज ने और सिद्धार्थ ने, वो मुकाम अभी किसी सेलिब्रिटीज़ के नहीं है, ना इतने फॉलोवर्स इतने कम टाइम में हो रहे हैं। जी हाँ, 8 मिलियन फॉलोवर्स 2 साल के अंदर शहनाज ने अचीव कर ली है इंस्टाग्राम पे, और ये कोई आम बात नहीं है दोस्तों। कहते हैं जो दिल के सच्चे होते हैं, साफ होते हैं, दुनिया उसी के साथ होती है, फैंस उसी को एक्सेप्ट करते हैं, उसी से प्यार करते हैं दिलो जान से। तो यहाँ हमारे sidnaaz जो हैं हमेशा फैंस के साथ निभाते हैं और फैंस इनका साथ नहीं छोड़ते हैं। जी हाँ, हर मुकाम पे फैंस इनके साथ ही रहते हैं, सपोर्ट करते हैं, चाहे अच्छा वक्त हो बुरा वक्त हो, हमेशा फैंस जो हैं सपोर्ट करते आते हैं। जी हाँ, ऐसे में जब भी Shehnaaz Gill से ख़ास तौर पे ये पूछा जाता है कि आपकी कामयाबी का राज क्या है, तो शहनाज हमेशा क्रेडिट देती हैं सिद्धार्थ को और अपने फैंस को। जी हाँ, फैंस से बहुत प्यार करती हैं शहनाज और क्रेडिट देना कभी भी नहीं भूलती हैं। अब देखिए ना, बिग बॉस 13 में ही बहुत सी ऐसी कंटेस्टेंट थी और कंटेस्टेंट थे जिन्होंने शहनाज को ख़ास तौर पे बॉडी शेमिंग को लेकर या इनकी इंग्लिश को लेकर वगैरह वगैरह बहुत सारी चीज़ों को लेकर, यहाँ तक कि नेम और फेम को लेकर भी काफ़ी कुछ मजाक उड़ाया था और शहनाज खूब रोई थी। लेकिन सिद्धार्थ ने शहनाज को संभाला और वहाँ से जब से हाथ थामा तब से छोड़ा नहीं और कभी छोड़ेंगे भी नहीं। जी हाँ, लैला मजनू की तरह इनकी जोड़ी है और उन सब नेगेटिव बातों को शहनाज पॉजिटिव वे में लेकर अपने आप को इतना स्ट्रॉन्ग कर लिया है, आज इतना इतना पावरफुल बना लिया है, इतना कामयाब कर लिया है अपने आप को कि सब जो कहते थे वो सारे पीछे रह गए हैं और शहनाज आगे निकल आई है। वेल दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि krk, जी हाँ, kamal r khan, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंटरनेट पर छाए रहते हैं, नेगेटिविटी को लेकर, पॉजिटिविटी को लेकर, जी हाँ, फिल्मों के रिव्यू देते हैं, एक्टर को और एक्ट्रेस को लेकर, सेलिब्रिटीज़ को लेकर अपने रिव्यू बांटते रहते हैं वो। ऐसे में उन्होंने sidnaaz की जोड़ी को लेकर भी अच्छा खासा अपना प्रवचन वाला रिव्यू दे डाला है। जी हाँ, जैसे ही उनको पता चला कि भाई sidnaaz की जोड़ी अभी इस टाइम ट्रेंड में चल रही है, टीआरपी फुल है, तो हम भी इसका क्यों ना फ़ायदा उठाएं, और उन्होंने ट्वीट कर डाला। और आपको बता दें, dance Deewane season 3 में जैसे कि आ रहे हैं sidnaaz की जोड़ी, तो इसे लेकर उन्होंने अपना एक प्रवचन वाला कह सकते हैं रिव्यू दिया है sidnaaz की जोड़ी को लेकर। जी हाँ, वो लिखते हैं, जिस शो के गेस्ट ये बेवकूफ़ होंगे उससे तो भगवान ही बचाए। तो kamal r khan के लिए तो Salman Khan भी बेकार हैं, गलत हैं, अच्छे नहीं हैं। अब sidnaaz की जोड़ी भी को भी ऐसे बोल रहे हैं, तो पता नहीं किस किस को क्या क्या बोलते रहते हैं ये, और बोलने वाले बोलते रहेंगे और हमारे sidnaaz जो हैं आगे बढ़ते रहेंगे, कोई नहीं रोक सकता अभी नहीं, अब ये नहीं रुकने वाले हैं। जी हाँ, इतना ही नहीं, ब्रेकअप की बात पर भी siddharthshukla इतने परेशान हो गए कि voot पर आकर karan johar के सामने उन्हें बोलना पड़ा कि कितनी अफवाहें उड़ाते हैं लोग ब्रेकअप को लेकर। तो जब ब्रेकअप वाली खबर आई थी तब भी मैंने आप लोगों से यही कहा था कि कोई ब्रेकअप नहीं हुआ है, sidnaaz साथ हैं, खुश हैं और खुश रहेंगे, हमेशा साथ रहेंगे, वो नहीं छोड़ने वाले, बल्कि शहनाज एक मिनट भी नहीं रह सकती हैं सिद्धार्थ के बिना। जी हाँ, तो ऐसे में ब्रेकअप कैसे पॉसिबल है, जो कि आप bigg boss 13 में देख ही चुके हो कि अगर एक मिनट के लिए सिद्धार्थ शहनाज से नहीं बोलते थे तो शहनाज 2 मिनट में चली जाती थी, अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट को भी त्याग कर वो चली जाती थी सिद्धार्थ के पास मनाने के लिए। तो कितना प्यार करती हैं, तो कैसे इनका ब्रेकअप हो सकता है, कैसे ये एक दूसरे से अलग रह सकते हैं, तो ऐसा कुछ नहीं है। और अब तो आके क्लियर भी कर दिया है siddharthshukla जी ने कि भाई हम साथ हैं और रिलेशनशिप में हैं। अब तो एक्सेप्ट भी कर लिया है सिद्धार्थ ने अपने मुंह से, पहले तो नहीं बोलते थे, अब तो बोलना भी शुरू कर दिया है सिद्धार्थ ने। खैर शहनाज की तरफ से तो सब कुछ है, सिद्धार्थ बोलने में थोड़ा हिचकिचाते थे, अब उन्होंने भी बोलना शुरू कर दिया है, जो कि बात उन्होंने क्लियर कर दी है। तो फिलहाल तो हमें ये सोचकर खुश होना चाहिए कि sidnaaz की जोड़ी फिर से हमें एक बार बड़े स्क्रीन पर देखने को मिलने वाले हैं, जहाँ जाने के लिए हर सेलिब्रिटीज़, हर कोई तरसता रह जाता है, वहाँ sidnaaz की जोड़ी पहुँच चुकी है। जी हाँ, बहुत ही प्यारे प्यारे मोमेंट्स देखने को मिलेंगे, एंटरटेनिंग से रिलेटेड चीज़ें देखने को मिलेगी dance Deewane season 3 के सेट पर। जी हाँ, सैटरडे संडे रात 8 बजे voot पर भी और Colours TV पर भी, दोनों को आप देख सकते हो। वेल, आप ये ज़रूर बताइए कि sidnaaz की जोड़ी को आप dance Deewane season 3 में देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं। वेल भैया, हम तो बहुत एक्साइटेड हैं और हम अपनी बताएं तो हमारी नज़र तो जब से प्रोमो आई है sidnaaz की तब से नज़र ही नहीं हट रही है। जी हाँ, कितने प्यारे लग रहे हैं sidnaaz एक दूसरे के हाथ थामे हुए। वेल, जो भी आपके विचार हों जरूर लिखिएगा कमेंट सेक्शन में। साथ ही साथ sidnaaz से जुड़ी हर लेटेस्ट खबर के लिए दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साथ वाला बेल नोटिफिकेशन ऑल पे भी जरूर प्रेस कीजिएगा। मैं पूजा फिर से मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and thank you for supporting us. Please keep supporting us.